Hello everyone, this is Preeti. स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल let's compete में। आज हम डिस्कस करेंगे जीन पियाजे का cognitive development theory, या जिसको हिंदी में कहा जाता है जीन पियाजे संज्ञानात्मक विकास। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी होने वाली है सीटेट के पॉइंट ऑफ व्यू से, और मैं नोट्स के माध्यम से ये थ्योरी आपको बताऊंगी ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं हो रिगार्डिंग this theory. Okay, आगे डिस्कस करने से पहले सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि जीन पियाजे थे कौन। देखो, जीन पियाजे बेसिकली स्विट्जरलैंड में जन्मे थे और ये एक स्विस बायोलॉजिस्ट भी इनको कहा जाता है, या फिर साइकोलॉजिस्ट भी आप इसको कह सकते हो। और जीन पियाजे ने जो अपना प्रयोग किया था वो अपने खुद के बच्चों के ऊपर किया था, ठीक। तो उन्होंने ये माना कि बच्चे जो हैं वो अपने ज्ञान का निर्माण खुद करते हैं, ये वो मानते हैं जीन पियाजे, ठीक। इसलिए उनको कहा जाता है कि ये एक रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट थे, मतलब ये मान के चलते हैं कि बच्चे को कुछ सिखाने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद ब खुद सीखता है, ये आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो संरचनावाद पे बहुत ज़्यादा जो है जोर था जीन पियाजे का। तो अब जीन पियाजे का जो cognitive development theory है उसकी चार स्टेजेस हैं, वो हम आज बेसिकली मुझे डिस्कस करनी है आपके साथ, और इन्हीं से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों में ये वीडियो होगी, इसलिए किसी भी माध्यम के बच्चों को कोई परेशानी नहीं होगी, और आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो। चलिए स्टेजेस ऑफ cognitive development हम देख लेते हैं। सबसे पहली स्टेज हमारी होती है sensory motor stage, जिसको हिंदी में कहा जाता है संवेदी पेशीय अवस्था। ये होती है ज़ीरो से टू ईयर्स। तो सबसे पहले तो ये पूछा जाता है कि sensory motor stage कितने से कितने तक की होती है, तो ज़ीरो से दो साल के बीच में होती है sensory motor stage. अब इस स्टेज की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक हैं, क्या क्या चीज़ें इस स्टेज में बच्चा करता है या बच्चा सीखता है। देखो, फर्स्ट है लर्न बाय सेंसरी ऑर्गन्स। जो छोटा बच्चा होता है जब वो ज़ीरो से लेकर के दो साल के बीच में वो जितनी भी चीज़ें सीखता है वो अपने सेंसरी ऑर्गन से सीखता है, मतलब अपनी ज्ञानेंद्रियों से सीखता है, मतलब अपनी आंखों से सीखता है, देख करके सीखता है, कानों से सीखता है, सुन करके सीखता है, क्योंकि उसका दिमाग तो काम करता नहीं है, दिमाग तो उसका विकसित होता नहीं है, उसमें कोई कोग्निशन विकसित नहीं होता है, इसलिए जो भी उसे सीखना है अपने सेंसेस से सीखना है, ये आप ध्यान रखेंगे। सेकेंड चीज़ है ऑब्जेक्ट परमानेंस होती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट हमेशा पूछा जाता है और सीटेट में तो बहुत बार पूछा गया कि ऑब्जेक्ट परमानेंस जो होती है, वस्तु स्थायित्व कौन सी जो स्टेज है उसका कैरेक्टरिस्टिक है, तो sensory motor stage में ऑब्जेक्ट परमानेंस पाई जाती है, वस्तु स्थायित्व लास्ट तक आते आते, ठीक है, मतलब एक साल के बाद बच्चे में ऑब्जेक्ट परमानेंस विकसित होना शुरू होती है। ये होता क्या है, देखो ऑब्जेक्ट परमानेंस का मतलब होता है किसी बच्चे में किसी वस्तु की एक फिक्स स्ट्रक्चर बन जाना। जैसे कि छोटे बच्चे खिलौनों से खेलते हैं, अगर आप दो महीने के बच्चे के सामने खिलौना रखोगे और थोड़ी देर बाद वो खिलौना उसके सामने से हटा दोगे तो उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मतलब उसे पता ही नहीं है कि कोई खिलौना आया और कोई कौन सा खिलौना गया। लेकिन जब बच्चा दो साल तक की एज तक पहुंचता है तो अगर आप उसका खिलौना उठा करके कहीं छुपा दोगे तो वो रोने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि उसे पता है कि ये खिलौना यहाँ पर था और अब इन्होंने इसको छुपा दिया, मतलब वो खिलौने के बारे में अब जानता है। आप बच्चे का बेवकूफ़ नहीं बना सकते। तो इसी को कहते हैं ऑब्जेक्ट परमानेंस विकसित होना, मतलब जो चीज़ उसके सामने है अगर आप सामने से हटा दोगे तो उसे पता है कि ये ये कहीं गई नहीं है, इन्होंने हटा दी है, तो उसके दिमाग में उस वस्तु के प्रति जो है एक स्थायित्व पैदा हो गया है, तो ऑब्जेक्ट परमानेंस होती है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है तो याद रखेंगे।
थर्ड पॉइंट है रिफ्लेक्स एक्शन बच्चे के अंदर डेवलप होते हैं। देखो रिफ्लेक्स एक्शन जिसको बोला जाता है अनैच्छिक क्रियाएं बच्चा करता है जीरो से दो साल के बीच में। क्या अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा पलकें झपकाना, ऐसा बच्चे करते हैं, या फिर क्या कर लेते हैं जैसे कि हाथ पैर मारते रहते हैं, आपने देखा होगा छोटे बच्चे, तो ये अनैच्छिक क्रियाएं बेसिकली ज़्यादा करते हैं, या फिर उनके हाथ में कोई चीज़ आप दो तो वो एकदम से उसको ग्रेस्प करते हैं, ग्रेस्पिंग पावर बच्चे की बढ़ जाती है। तो ये सब क्रियाएँ होती हैं रिफ्लेक्स एक्शन। तो ये सब sensory motor stage या संवेदी पेशी अवस्था की जो है विशेषताएं होती है। ये तीन है और इन्हीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट जो स्टेज है वो आपकी आती है preoperational stage. अच्छा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, बिकॉज चैनल नया है हमारा, तो एक सपोर्ट चाहिए होता है हमें, ठीक। चलिए preoperational stage जिसको हम कहते हैं पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहा जाता है इसको हिंदी में। तो ये बेसिकली होती है दो से सात साल की अवस्था मानी जाती है। इसको दो कैटेगरी में डिवाइड करा गया है, प्री कंसेप्चुअल और इंट्यूसिव कहा जाता है इसको। तो प्री कंसेप्चुअल है वो दो से चार साल की मानी जाती है और इंट्यूटिव मानी जाती है चार से सात साल की, ठीक। आप कुछ करेक्टरिस्टिक देखेंगे हम preoperational stage के पूर्व संक्रियात्मक अवस्था के क्या क्या विशेषताएं होती हैं। जब बच्चा दो से सात साल के बीच में होता है तो वो क्या क्या चीज़ें उसके अंदर पाई जाती हैं, ठीक। अपने आप को भी एक बार कंसीडर करके रखना पियाजे के थ्योरी के हिसाब से कि जब हम दो से सात साल के बीच में तो हम क्या क्या या यही चीज़ें करते थे, तो एक्चुअली आपको पता चलेगा कि आप यही सब चीज़ें करते थे। तो इतनी एक्यूरेट है पियाजे की थ्योरी। चलिए देखो, जब बच्चा दो से सात साल का होता है, मतलब preoperational stage में, तो एक तो उसके अंदर ईगोसेंट्रिज्म बहुत ज़्यादा होती है, मतलब वो अहम केंद्रित होता है, उसके अंदर जो मैं होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। मेरे मम्मी पापा, मेरी वस्तु, मेरा खाना, मेरे चिप्स, ठीक है, मेरे कपड़े, मेरी मम्मी का पर्स, तो ये सब चीज़ें उसके अंदर बहुत ज़्यादा होती है। और आपने देखा होगा बच्चे ऐसा करते हैं, ठीक, वो अपने मम्मी पापा को किसी के साथ शेयर करना पसंद नहीं करते, वो अपनी चीज़ों को किसी के साथ शेयर नहीं करना पसंद करते। अगर वो चिप्स का पैकेट खा रहे हैं वो भी वो किसी के साथ शेयर करना नहीं कर, पसंद करते हैं। तो इको सेंट ईगो सेंट्रिक होता है बच्चा, अहम केंद्रित बहुत ज़्यादा होता है बच्चा इसके अंदर, ठीक। ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ईगो सेंट्रिज्म है वो कौन सी स्टेज का करेक्टरिस्टिक होता है, तो प्री ऑपरेशनल आप ध्यान रखेंगे। सेकंड हमारा आता है डेवलपमेंट ऑफ लैंग्वेज। बच्चे के अंदर बहुत ज़्यादा भाषा का विकास होता है, पंद्रह सौ से लेकर लगभग तीन हज़ार शब्द वो सीख लेता है, तो डेवलपमेंट ऑफ लैंग्वेज भी एक इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक है preoperational stage का। थर्ड है हमारा एनिमिज्म, जिसको हिंदी में हम कहते हैं जीववाद। इसका मतलब क्या है कि बच्चा क्या करता है, निर्जीव चीज़ों को सजीव मानना शुरू कर देता है। जैसे कि अगर बच्चे को टेबल से चोट लगी तो क्या होता है कि जब आ, उसके मम्मी पापा टेबल को मारेंगे तो तब उसको सेटिस्फैक्शन मिलता है। ये वो ये मानता है कि टेबल को भी दर्द हो रहा है, उसको भी सजीव मानने लगता है कि भाई इसने मुझे मारा टेबल ने, तो हम इसको मारेंगे, ठीक है। तो वो निर्जीव चीज़ों को सजीव मानता है। जैसे छोटे बच्चे गुड्डे गुड़ियाओं से खेलते हैं और उनकी शादियाँ करवाते हैं, तो ये सब चीज़ें क्यों करते हैं बच्चे, क्योंकि वो निर्जीव को सजीव मानने लगते हैं। तो एनिज्म पाया जाता है, जीववाद, ठीक। फोर्थ पॉइंट है इरिवर्सिबिलिटी ऑफ थॉट बच्चे के अंदर होता है, मतलब अपलटावी जिसको कहते हैं। मतलब ये है कि अगर मैं दो से सात साल के बच्चे को मैं बोलूँ कि बच्चे दो प्लस पाँच क्या होता है, तो बच्चे बोलेंगे सात।
ठीक है। लेकिन अगर मैं उसी बच्चों को बोलूँ कि फाइव प्लस टू क्या होता है तो बच्चे कोई आंसर नहीं दे पाएंगे। मतलब उनके अंदर इरिवर्सिबिलिटी होती है, वो सिर्फ एक ही डायरेक्शन में सोचते हैं, उल्टा पलटी नहीं कर सकते, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इरिवर्सिबिलिटी ऑफ थॉट किसमें मिलता है? ये मिलता है प्री ऑपरेशनल में। मतलब पाँच गुणा दो बच्चे बता देंगे कि दस होता है, लेकिन दो गुणा पाँच वो नहीं बता पाएंगे कि क्या है, मतलब उल्टा पलटी नहीं कर सकते, एक ही डायरेक्शन में सोचते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है लैक ऑफ कंजर्वेशन बच्चे के अंदर होता है, मतलब संरक्षण सिद्धांत की कमी। बच्चे मतलब कंजर्वेशन की पावर उनके अंदर नहीं होती। ये होता क्या है lack of conservation, most important है ये। देखो एक एग्जांपल से इसको समझो। सपोज करो कि मैंने क्या किया, एक गिलास में पानी लिया और उसको किसी बड़े टब में उड़ेल दिया बच्चों के सामने। फिर मैं बोलूँगी कि भाई ये बताओ आप किस में ज़्यादा पानी है, तो बच्चे बोलेंगे कि टब में ज़्यादा पानी है, ठीक है। उनको ये नहीं पता होगा कि भाई गिलास वाला पानी हमने टब में उल्टा है तो दोनों में सेम ही होना चाहिए, नहीं, ये कॉन्सेप्ट उनके दिमाग में आएगा ही नहीं। इसलिए कहते हैं इसको संरक्षण सिद्धांत वो डेवलप नहीं कर पाते हैं। तो यह याद रखेंगे आप इस जो है एग्जाम्पल से, ठीक है। तो लैक ऑफ कंजर्वेशन होता है आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज में, ये आप ध्यान रखेंगे। लैक ऑफ सीरिएशन होता है, ये आप ध्यान रखो, मतलब क्रमबद्धता की कमी, मतलब बच्चे जो है क्रमबद्ध नहीं कर पाते चीज़ों को, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में नहीं रख पाते हैं। अगर मैं बोलूँ कि तीन चार चीज़ें मैं बच्चों को दे दूँ छोटे बड़े साइज़ की, तो मैं बोलूँ आप इसको एक छोटे से लेके बड़े क्रम में लगाओ या बड़े से लेकर के छोटे क्रम में लगाओ, तो वो नहीं कर पाएंगे बच्चे। या फिर वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह की मैं आपको बोलूँ कि असेंडिंग ऑर्डर में लिखो, डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो नहीं कर पाएंगे। तो ये नहीं कर पाते, क्रमबद्धता नहीं होती बच्चे के अंदर प्री ऑपरेशनल स्टेज में, जब बच्चा दो से सात के बीच में होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा आता है इलॉजिकल रीजनिंग। बच्चा इलॉजिकल रीजनिंग करता है, मतलब अतार्किक चिंतन, ऐसे ऐसे रीजनिंग करता है जिसका कोई सेंस नहीं होता। जैसे कि एग्जांपल लो कि कोई बच्चा खेल रहा है, तो सपोज उसने उस दिन ब्लू कलर की कपड़े पहने हैं और एक दो बार ऐसा हुआ कि उसने ब्लू कलर के कपड़े पहने और वो वो खेल जीत गया। तो क्या करेगा बच्चा, ये बोलेगा कि भाई जब भी, भी मैं ब्लू कलर के कपड़े पहनता हूँ तो मैं वो खेल जीत जाता हूँ। तो ये बिल्कुल इलॉजिकल रीजनिंग है, कोई सेंस नहीं होता इन बातों का, तो अतार्किक चिंतन करता है छोटा बच्चा, ठीक। जैसे कि अगर वो उसके पास एक बॉल है, वो गोल है, तो फिर वो चांद को देखेगा, वो कहेगा ये चांद भी गोल है, तो ये बोलेगा कि ये चांद बॉल है या फिर बॉल चांद जैसा दिखता है। तो कुछ अजीब सी जो है बातें करते हैं, इलॉजिकल रीजनिंग करते हैं जिनके पीछे कोई सेंस नहीं होता, अतार्किक चिंतन होता है प्री ऑपरेशनल स्टेट में, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट है do not understand quantity area volume के कॉन्सेप्ट को बच्चा नहीं समझ पाता है कि क्या क्षेत्रफल होता है, क्या आयतन होता है, क्या मात्रा होती है, क्या भार होता है, इस तरह की चीज़ें उसके दिमाग में नहीं आती जब बच्चा दो से सात साल का होता है। और जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना एग्जाम में, तो हमेशा इन्हीं चीज़ों से पूछे जाते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किसी भी स्टेट की कैरेक्टरिस्टिक आपसे पूछी जा सकती है, इसलिए इंपॉर्टेंट है आपके साथ ये चीज़ें डिस्कस करना। और एक दो बार आप पढ़ेंगे तो यकीन मानिए piaget की theory सबसे सिंपल थ्योरी है, आपको बहुत ईजिली समझ आ जाएगी, ठीक।
चलिए नेक्स्ट स्टेज डिस्कस करते हैं, concrete operational stage, जो कि है सात से ग्यारह साल की, जिसको कहा जाता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। मतलब अब जो है बच्चा इस चीज़ों में क्या करने लगेगा, कॉन्क्रीट चीज़ों को समझने लगेगा। ठीक, देखो थिंक लॉजिकली, सबसे पहली चीज़ ये है कि बच्चा जो है तार्किक चिंतन करने लगता है। ठीक है, मतलब उसके अंदर जो है थिंकिंग वो लॉजिकल करने लगता है, कुछ सेंस होता है जब वो बात सोचता है। ठीक, ये चीज़ हो जाती है। अंडरस्टैंड कंजर्वेशन, अब वो जो है सन कंजर्वेशन को समझने लगता है। मतलब अगर सात से ग्यारह साल के बीच में आप पूछोगे एक बच्चे को कि भाई एक गिलास में जितना पानी है, ये मैंने इतना पानी भरा है, पूरा गिलास मैंने पानी से भर दिया और उसको किसी टब में उड़ेल दिया, तो अगर मैं बच्चों से पूछूंगी कि भाई इन दोनों में से किस में ज़्यादा पानी है, तो बच्चे बोलेंगे कि बराबर पानी है दोनों में। तो आपने कंजर्वेशन का सिद्धांत समझ लिया, इसको बोलते हैं। तो संरक्षण के सिद्धांत की समझ बच्चे के अंदर विकसित हो जाती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है। पूछा जाता है कि कंजर्वेशन कब डेवलप होता है, तो concrete operational stage में मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में संरक्षण सिद्धांत डेवलप होता है। नेक्स्ट हमारा आता है सीरिएशन, वही चीज़ है जो प्री ऑपरेशनल में नहीं होता, वो सब कुछ ऑपरेशनल स्टेट में होता है, बस कंक्रीट ऑपरेशनल में होता है, ये ध्यान रखना। सीरिएशन होता है मतलब बच्चा आप क्रमबद्ध करने लगेगा। अगर मैं बच्चे को छोटे बड़े साइज़ की चीज़ें दे दूं तो मैं उनको बोलूँगी ये आप छोटे से बड़े के क्रम में लगाओ, तो बच्चा लगा देगा उस चीज़ को। तो सीरिएशन बच्चे के अंदर विकसित हो जाता है। असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में वो नंबरों को लगाना शुरू कर देता है, क्रमबद्धता विकसित होती है। नेक्स्ट हमारा आता है क्लासिफिकेशन। बच्चा अब क्या क्या है कि क्लासीफाई कर पाता है रंग के ऊपर, रंग के बेसिस पे, शेप के बेसिस पे, साइज़ के बेसिस पे चीज़ों को वर्गीकृत कर पाता है। जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि इस कमरे में जो है त्रिभुज के आकार की कितनी चीज़ें हैं तो बच्चे बता पाएंगे, या स्क्वायर के आकार की कितनी चीज़ें हैं बच्चे बता पाएंगे, या फिर मैं बोलूँ कि एक हमने सपोज़ करो कई सारे रंगों की बॉल बच्चों को दे दी, मैं बोलूँ कि इसमें से लाल रंग की बॉलें छाँटो तो बच्चे छाँट पाएंगे, मतलब वो वर्गीकरण करना शुरू कर देते हैं। तो क्लासिफिकेशन आ जाता है concrete operational stage में। फिर आता है आपका रिवर्सिबिलिटी डेवलप हो जाती है। देखो बिल्कुल उल्टा है प्री ऑपरेशनल का, रिवर्सिबिलिटी डेवलप होती है मतलब बच्चे अब दोनों दिशाओं में सोचते हैं। अब अगर आप बच्चों को बोलोगे कि फाइव इंटू टू क्या होता है तो बच्चे बोलेंगे टेन होता है। फिर आप बच्चे से बोलोगे कि टू इंटू फाइव क्या होता है, बच्चे बोलेंगे टेन होता है। तो ये चीज़ बच्चे के अंदर डेवलप हो जाती है, जबकि प्री ऑपरेशनल में बच्चे ऐसा नहीं कर पाते हैं, ये याद रखें। तो रिवर्सिबिलिटी कब डेवलप होती है, दोनों दिशाओं में कब बच्चे सोचते हैं, वो सोचते हैं मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, ठीक, concrete operational stage में। चलिए understand quantity, area and volume. अब बच्चा जो है क्वांटिटी को भी समझता है, भार क्या होती है, क्षेत्रफल को भी समझता है, वॉल्यूम का कॉन्सेप्ट भी समझता है। अब बच्चे ये सब चीज़ें समझ पाते हैं जब आप concrete operational stage में जाते हो, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। और इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कब बच्चा क्वांटिटी, एरिया, वॉल्यूम को समझेगा तो वो समझ पाएगा ये सब चीज़ें concrete operational stage में।
तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रखो। अब आती है लास्ट हमारी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, ये हमारी होती है इलेवन एंड अप, मतलब ग्यारह से ऊपर के जो बच्चे वो है वो अब अमूर्त चिंतन करने लगते हैं। अमूर्त संख्यात्मक अवस्था मतलब जो चीज़ें आपके सामने है नहीं उनके बारे में भी सोचना, उसको कहते हैं अमूर्त चिंतन। मूर्त का मतलब होता है वो चीज़ें जो आपके सामने हैं, आपकी आंखों से दिख रही है, आपके हाथों से छू पा रहे हो, उन सब चीज़ों को मूर्त कहते हैं। और जो चीज़ें आपके आइडियाज़ में हैं, विचारों में हैं, दिख नहीं रही है, सोच का हिस्सा है, वो सब चीज़ें अमूर्त होती हैं। ठीक, तो formational sorry formal operational stage अमूर्त संज्ञानात्मक अवस्था की करेक्टरिस्टिक देखो। डेवलप एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, बच्चे के अंदर अमूर्त चिंतन डेवलप होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अमूर्त है संक्रियात्मक तो अमूर्त चिंतन तो डेवलप होगा। फॉर एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग बच्चा करने लगता है, वो क्या है, सपोज करो कि मुझे बच्चे को ट्रायंगल पढ़ाना है, तो इससे छोटी वाली जो स्टेज थी concrete operational stage में अगर मैं ट्रायंगल पढ़ाऊंगी तो बच्चों के सामने मैं क्या करूंगी, ट्रायंगल लेकर के जाऊंगी, ऑब्जेक्ट लेकर के। अब मैं बच्चों को बता सकती हूँ कि ट्रायंगल की ये ये चीज़ें हैं, तो बच्चे दिमाग पे ट्रायंगल का जो है फिगर खुद ब खुद बना लेंगे। तो ये सब चीज़ें होती हैं अमूर्त चिंतन, मतलब ऐसी भी चीज़ें बच्चों को सोचना जो उसके सामने नहीं है, जो उसके आइडिया में है, जो उसके विचारों में है। क्रिएटिव हो जाता है बच्चा इस स्टेज में, क्रिएटिव थिंकिंग बच्चे के अंदर जो है डेवलप हो जाती है, ये आप ध्यान रखो। सृजनात्मक सोच हो जाती है बच्चे की, बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी उसके अंदर डेवलप हो जाती है, नई नई चीज़ें बच्चा सोच पाता है। डाइवर्जेंट थिंकिंग बच्चे के अंदर विकसित होती है, जिसको अपसारी चिंतन कहते हैं। मतलब अब बच्चा जो है मल्टीपल डायरेक्शन में सोचता है, एक चीज़ के कई सारे सोल्यूशन फाइंड आउट करने की कोशिश करता है, उसका दिमाग चारों दिशाओं में दौड़ता है चीज़ों को सॉल्व करने के लिए। तो डाइवर्जेंट थिंकर बन जाता है बच्चा फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में आते आते ग्यारह से ऊपर की जो स्टेज होती है। Development of moral, ethical, social and philosophical aspect, बच्चे के अंदर कुछ मॉरल चीज़ों का विकास होता है, एथिकल चीज़ें बच्चे समझ पाता है, नीति से रिलेटेड सामाजिक चीज़ें बच्चे समझ पाता है, दार्शनिक थोड़ा सा बच्चे के अंदर फिलोसॉफिकल एस्पेक्ट भी बच्चे के अंदर डेवलप हो जाता है। तो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स थे फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज के अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था के। तो ये थी पियाजे की जो है cognitive development की थ्योरी, और इससे ज़्यादा क्वेश्चन इसमें आएंगे नहीं, स्टेजेस से पे बेस्ड। वैसे पियाजे की थ्योरी अपने आप में बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। मैं जो है पियाजे की कई सारी वीडियो डालूंगी, छोटे-छोटे पॉइंट डिस्कस करेंगे, अभी तो मैं बहुत सारे पॉइंट डिस्कस करने हैं, लेकिन ये मेन वीडियो है जिसमें हमेशा स्टेजेस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और मैंने पूरी कोशिश करी है कि दोनों माध्यम के बच्चों को इसमें कोई दिक्कत नहीं हो। अगर आपको वीडियो पसंद आती है प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड कमेंट करना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।